I equal to हमें दिया है और इंटीग्रेशंस करना है d x upon x square plus a square. तो हम देखते हैं, इसे लिख सकते हैं one upon a tan inverse x upon a plus integration constant c. तो ये integrations of d x upon x square plus a square का integration one upon a tan inverse x upon a plus c होता है और इसे हम प्रूफ करेंगे। प्रूफ में देखते हैं हम इंटीग्रेशन यहाँ a sec square theta upon a square sec square theta into d theta. तो होता क्या है, x square to a sec square theta, a sec theta मान लेते हैं तो d x equal to a sec square theta, उसके बाद नीचे आएगा a sec square theta a square sec square theta. अब इसे सॉल्व करते हैं तो हमें मिलेगा one upon a integration of d theta, और डी थीटा का इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें मिलेगा one upon a d theta. अब थीटा की यहाँ पे वैल्यू रखेंगे क्योंकि डी थीटा के इंटीग्रेशन थीटा होता है। अब थीटा की यहाँ पे वैल्यू रखेंगे किसके, हम जो पहले मान लेते हैं एक्स के टर्म में, तो हमें आएगा tan inverse x upon a plus c. इसी प्रकार ये इंटीग्रेशन प्रूफ था। हम इसके प्रूफ को कई फॉर्म में और देखते हैं, जैसे इमेजिनरी या एक्स वाई के फॉर्म में, थीटा के फॉर्म में। I equal to हम लेते हैं d x upon x square plus a square, यहाँ पे प्लस में है तो यहाँ पे अब हम मानेंगे जैसे कि ऊपर की हमने एक्स इक्वल टू कुछ एक नंबर मानेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे हम उस नंबर को हल करेंगे। तो देखते हैं integrations one upon two a i one upon x minus a i minus one upon x plus a i, इसे हम दो भागों में तोड़ दिए, डी एक्स इसे हम दो भाग में तोड़ दिए तो हमें मिला one upon two a i, दो फ्रैक्शंस में बाई फ्रैक्शंस ला में करके, तो one upon x minus a i minus one upon x plus a i. अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें मिलेगा one upon two a i log x minus a i upon x plus a i plus c. तो सबसे पहले क्या किए कि ए, दो फ्रैक्शंस में हमने तोड़ा, उसके बाद वन पार्ट मिला one upon x a i minus one upon x plus i, उसके बाद इनका इंटीग्रेशन करके हम लिख दिए। इसके बाद बी पार्ट देखते हैं तो I equal to हमें मिलेगा इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है d x upon x square minus a square, और यहाँ पे माइनस है, ऊपर वाले में प्लस था। तो फिर यहाँ पे भी करेंगे कि हम इसे फ्रैक्शंस में तोड़ देंगे, दो फ्रैक्शंस में सबसे पहले तोड़ेंगे, फिर उसका इंटीग्रेशंस कर लेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। तो लिखते हैं इंटीग्रेशंस ऑफ, इसका इंटीग्रेशन करने मिलेगा टू ए, यहाँ पे आई नहीं है, ध्यान देने वाली बात है, एक्स माइनस ए माइनस यहाँ पे मिलेगा एक्स plus a. तो यहाँ पे डिफरेंस क्या है, आई नहीं है, इमेजिनरी नंबर्स नहीं है। तो दो fractions one upon x minus a minus one upon x plus a जो मिला, इन दोनों में कॉमन थिंग्स जो है यहाँ पे माई नहीं है, माइनस आई नहीं है। तो इसे अब हम सॉल्व कर सकते हैं इंटीग्रेशन करने पर। One upon two a integration of ऐसा लिख सकते हैं d x upon x minus a minus integration of d x upon x plus a. और फिर इंटीग्रेस ये दोनों दो पार्ट में अलग अलग इंटीग्रेशंस में हमने लिख लिया। अब आसानी से हम इसका लॉग के टर्म में इंटीग्रेशंस हो जाएगा। तो इसका integration one upon x minus a का हम जानते हैं, तो इसे लिख सकते हैं one upon two a L N और यहाँ पे एक्स माइनस ए आई और x plus a plus c, जो कि ये पूरा इंटीग्रेशन था। तो धन्यवाद, हमने जाना। उसके बाद x square plus a square का, उसके बाद x square minus a square का, और कई सारी विधियों से।